नमस्कार, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से EduPedo चैनल पे। आज हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं अधिकार और कर्तव्य के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम जो है कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए पॉलिटी का सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं और इसी के अंतर्गत हमने ऑलरेडी दो वीडियो बना दी है और ये तीसरी वीडियो है इस सीरीज़ की। तो दोस्तों अगर आपने एक भी वीडियो अभी तक ना देखी हो या फिर कोई वीडियो आपकी छूट गई हो तो हमारे चैनल पे जाके इस यानी कि इलेवेंथ पॉलिटिकल Science, ठीक है, ये लिखा हुआ है, इस प्लेलिस्ट को ओपन करिएगा तो आपको पिछली दो वीडियो मिल जाएगी और सारी वीडियो, क्योंकि अभी हम एन सी आर टी के अगे एन सी आर टी के अंतर्गत क्लास इलेवेंथ की पॉलिटी को कंप्लीट कर रहे हैं, फिर ट्वेल्थ की पॉलिटिकल Science कंप्लीट करेंगे और उसके बाद आपकी पूरी हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन हो जाएगी। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं अधिकार। तो सबसे पहला प्रश्न यही उठता है कि अधिकार कहते किसे हैं या फिर अधिकार क्या होते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम सभी लोगों को कुछ ना कुछ अधिकार प्राप्त हैं। तो ऐसी मांगे, ठीक है, अधिकार किसे कहेंगे? मांगों को। अब वो कौन सी मांगे होगी जिनको अधिकार कहेंगे? तो ऐसी मांगे जो सार्वजनिक कल्याण के लिए समाज में स्वीकार्य हों और जिनको सरकार राज्य मान्यता देती हो, सिर्फ उन्हीं मांगों को हम अधिकार कहते हैं जिनको सरकार मान्यता देती है। ओके, तो आइए अब जरा नोट्स के रूप में समझ लेते हैं कि अधिकार किसी भी व्यक्ति द्वारा की गई मांग है जिसे सार्वजनिक कल्याण को ध्यान में रखते हुए समाज स्वीकार करता है और राज्य मान्यता देता है, तो वह मांग अधिकार बन जाती है। और याद रखने योग्य बात है दोस्तों कि जब तक समाज में मांग को स्वीकृति नहीं मिलेगी, ठीक है, वो अधिकार का रूप नहीं ले सकता। ओके, तो आइए बात करते हैं कि सबसे पहले जो अधिकार है, हालांकि वो तो सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में मांग शुरू हो गई थी, लेकिन यूनाइटेड नेशंस की बात करेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ की, तो संयुक्त राष्ट्र संघ में सबसे पहले 10 दिसंबर 1948 को सार्वभौम घोषणा की गई कि कुछ ऐसे अधिकार हैं जो हमें मानवों को देने आवश्यक हैं, क्योंकि संसार में अभी बहुत से ऐसे देश हैं जहां पर मानवों को पूरे अधिकार प्राप्त नहीं हैं। ओके, तो सार्वभौम घोषणा की गई और तभी से हम जो है कि मानव अधिकार दिवस मनाते हैं 10 दिसंबर को। तो ये एग्ज़ाम में आता भी है कभी-कभी कि मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो 10 दिसंबर तारीख है, इसे याद कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, आइए बात करते हैं अधिकार क्यों आवश्यक है, हमें अधिकारों की आवश्यकता क्यों है। तो अगर इस प्रश्न का मैं आपके और अपने लिए सोचूं तो इसका सीधा सा आंसर यही निकलेगा कि अधिकार यानी कि अधिकार हमें इसलिए चाहिए ताकि हम इज्जत से रह सकें, कहीं आ जा सकें और अपने जीवन को अच्छे तरीके से जी सकें। ओके, तो बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पे भी है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता और गरिमा की सुरक्षा के लिए, ठीक है, अधिकार की हमें आवश्यकता है। लोकतांत्रिक सरकार को सुचारू रूप से चलाने के लिए भी अधिकारों की आवश्यकता होती है और व्यक्ति की प्रतिभा व क्षमता का विकास करने के लिए हमें अधिकारों की आवश्यकता पड़ती है और व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए भी हमें अधिकारों की आवश्यकता है। और बिना अधिकार कोई भी व्यक्ति पशु के समान है, जानवर के समान है। जैसा कि अधिकार सही, अधिकार रहित व्यक्ति बंद पिंजरे में पक्षी के समान होता है। तो दोस्तों बात करते हैं कि अधिकारों की उत्पत्ति कैसे हुई। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अधिकारों की मांग सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में यूरोप में उठने लगी थी और प्राकृतिक रूप से, ठीक है ना, तो ये जो ये जो मांग उठ रही थी, ठीक है, उसको बोला जाता है प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, जिसमें आपको पता होगा कि यूरोप में पहले क्या था, इससे सत्रहवीं अठारहवीं यानी चौदहवीं शताब्दी के बाद का जो समय था यूरोप में, उसमें क्या हुआ था। उसमें ये था कि जो दास हुआ करते थे, दास के बच्चे भी जो जन्म लेते थे वो भी दास हुआ करते थे, बताइए, वो भी एक वस्तु की तरह खरीदे या बेचे जा सकते थे। तो प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति को जन्म के साथ ही जीवन जीने का अधिकार प्राप्त होना चाहिए, स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त होना चाहिए और संपत्ति रखने का अधिकार प्राप्त होना चाहिए। ये सारे प्राकृतिक अधिकार के अंतर्गत आते हैं। और आधुनिक युग में इन प्राकृतिक अधिकारों को मान्यता न देकर अलग तरह से जो है कि अधिकारों की मांग की गई। और वो किस प्रकार से हैं, तो आधुनिक युग में अधिकारों को तीन प्रकार से बांटा गया है। वो हैं प्राकृतिक अधिकार, नैतिक अधिकार और कानूनी अधिकार। जैसे कि आप सभी जानते हैं, प्राकृतिक अधिकार जो हमने यहाँ पर पढ़ा भी, और नैतिक अधिकार वो होंगे जैसे बड़े बुजुर्गों का सम्मान करना, हम्म, माता पिता को अपने बच्चे को स्नेह देना, ये सब नैतिक अधिकार में आएंगे। और कानूनी अधिकार क्या होता है? कानूनी अधिकार वो होता है जिसे राज्य मान्यता देती है और कानून के रूप में उनको सूचीबद्ध करती है, या तो संविधान में या फिर कहीं ना कहीं उसको सूचीबद्ध किया जाता है। ओके, तो आइए विस्तार से अब इन तीन अधिकारों के बारे में चर्चा करते हैं। तो जो पहला अधिकार है प्राकृतिक अधिकार, तो प्राकृतिक अधिकार हमें जन्म के समय मिला अधिकार होता है जो हमें जीने की स्वतंत्रता देता है, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार, ठीक है, ये प्राकृतिक अधिकार माने जाते हैं। दूसरी की बात करेंगे दोस्तों नैतिक अधिकार। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि नैतिक अधिकार बहुत ही सिंपल और सरल है कि जो हम आज तक, यानी कि आप जानते हैं कि अपने माता-पिता का आप आदर करते हैं, अपने माँ का आप सम्मान करते हैं, वो नैतिक अधिकार है। तो व्यक्ति की नैतिक भावनाओं से जुड़े अधिकार को हम नैतिक अधिकार कहते हैं। जैसे माता-पिता की सेवा करना, शिष्ट व्यवहार करना, सच्चा आदर, सच्चा चरित्र स्थापित करना और आदर का भाव रखना, ये सब कहलाते हैं नैतिक अधिकार। और इसके अलावा भी बहुत चीज़ें होंगी जो आपके मन में वो चीज़ है और आप वो जो है कि दूसरों के लिए करते हो। जैसे दूसरों के लिए दान देना सेवा भाव से, वो भी एक नैतिक अधिकार ही है।
तो दोस्तों बात करते हैं कानूनी अधिकार की। जैसे कि आप जानते हैं कि कानूनी अधिकार वे अधिकार हैं जिन्हें राज्य कानून के रूप में मान्यता देता है, कानून बनाता है और उसको सुरक्षित करता है। तो कानूनी रूप से जो हमें अधिकार प्राप्त हैं वो चार प्रकार के हैं। एक तो मौलिक अधिकार, दूसरा राजनीतिक अधिकार, तीसरा नागरिक अधिकार और चौथा आर्थिक अधिकार। ओके, तो ये चार प्रकार के अधिकार हमें प्राप्त हैं। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, आपने छोटी क्लासों में पढ़ा भी होगा मेरे प्रिय दोस्तों कि स्वतंत्रता का हमारे पास छह प्रकार के मौलिक अधिकार हैं। हालाँकि इससे पहले सात थे। संपत्ति का अधिकार भी मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया और अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ छः मौलिक अधिकार हैं। तो स्वतंत्रता का अधिकार पहला, समानता का अधिकार कि सभी व्यक्ति, सभी नागरिक एक समान माने जाएंगे। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार यानी अपनी संस्कृति को बनाए रखने और शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार सभी नागरिकों को है। और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार यानी किसी भी धर्म का हो व्यक्ति, वो अपने धर्म का पालन पोषण कर सकता है, उसको आगे बढ़ा सकता है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार का मतलब है कि किसी भी शक्तिशाली समूह के द्वारा अपने नीचे लोगों को सताया नहीं जाएगा, उनका शोषण नहीं किया जाएगा, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, चाहे शारीरिक रूप से या सामाजिक रूप से, किसी भी तरीके से। और छठा है सबसे महत्वपूर्ण, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये दोस्तों ऐसा अधिकार है जो इन सभी अधिकारों की रक्षा करने के लिए हमें सर्वोच्च न्यायालय में ले जाने का अधिकार देता है, हमें अपना पक्ष रखने का अधिकार देता है। तो आइए बात करते हैं राजनीतिक अधिकार की। तो राजनीतिक अधिकार वे अधिकार होते हैं जैसे देखिए वोट देना, वोट जो हम चुनाव में वोट करके आते हैं वो हमारा राजनीतिक अधिकार है। चुनाव लड़ना यानी निर्वाचित होने का अधिकार भी राजनीतिक अधिकार है। और चुनाव लड़ के मंत्री बनना यानी सरकारी पद प्राप्त करने का अधिकार भी राजनीतिक अधिकार ही कहलाता है। उसके बाद बात करते हैं नागरिक अधिकार की। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं नागरिक अधिकार क्या है। नागरिक अधिकार है देश में कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता प्राप्त होना, विचार की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि जो हमारे विचार हैं उसको उसको अभिव्यक्त करने की, प्रकट करने की स्वतंत्रता प्राप्त हो हमें। और जो चौथा अधिकार है कानूनी अधिकार के अंतर्गत वो है आर्थिक अधिकार। तो जो आर्थिक अधिकार होता है यानी कि धन से संबंधित है, तो काम करने के अधिकार को हम कहते हैं आर्थिक अधिकार, कि कहीं भी पूरे देश में हमारे कोई भी नागरिक किसी भी राज्य में जाकर, देश के किसी भी कोने में जाकर कोई भी कार्य कर सकता है, कोई व्यवसाय कर सकता है, उसको पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। इसी को हम कहते हैं आर्थिक अधिकार के अंतर्गत ये आता है। और फिर संपत्ति खरीदने का अधिकार, कि हमारे देश में कोई भी व्यक्ति, चाहे वो दिल्ली में रहता हो तो वो मुंबई में ज़मीन खरीद सकता है, चाहे मुंबई में रहता हो तो वो तमिलनाडु में ज़मीन खरीद सकता है या फिर सिक्किम में खरीद सकता है। किसी भी देश में किसी भी कोने में जाके वो कोई भी संपत्ति खरीद सकता है।
तो आइए बात करते हैं दोस्तों अधिकारों की दावेदारी। और मैं आपको एक बात बता दूं कि जो हमने तीन प्रकार के अधिकार पढ़े, प्राकृतिक अधिकार, नैतिक अधिकार और कानूनी अधिकार, तो इन तीनों प्रकार के अलावा भी कुछ अधिकार होते हैं जो सभी नागरिकों को प्राप्त होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं सार्वभौम अधिकार। जैसे शिक्षा का अधिकार, ये एक ऐसा अधिकार है जो सभी व्यक्तियों को मिला मिला होता है, और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, चाहे वो बच्चा हो, चाहे बड़ा हो या बुजुर्ग व्यक्ति हो, सभी अपनी बात को स्पष्ट रूप से रख सकते हैं। इसी को हम कहते हैं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। ओके, और कुछ ऐसे भी अब जैसे बात करते हैं अधिकार और राज्य, यानी राज्य और अधिकार में क्या संबंध है उसकी बात करेंगे। तो आप सभी जानते हैं, हमने ऊपर डिस्कस भी किया कि अधिकार तभी अधिकार बन सकते हैं जब राज्य उन्हें मान्यता दे। अगर राज्य उन्हें मान्यता नहीं देगा तो अधिकार का कोई अस्तित्व नहीं होगा। ओके, और अधिकार एकमात्र राज्य की सृष्टि है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि अधिकार अगर कोई देता है तो वो राज्य है, राज्य के बिना कोई नहीं अधिकार दे सकता, नहीं राज्य ही बनाता है। ठीक है, सृष्टि उसकी, सृष्टि उसे कहते हैं जो सृजन करता है उस चीज़ का, यानी बनाता है उस चीज़ को। तो राज्य ही अधिकार प्राप्त प्रदान करता है, इसीलिए उसको सृष्टि, राज्य की सृष्टि का एकमात्र अधिकार कहा गया, यानी अधिकार को एकमात्र सृष्टि कहा गया राज्य की। उसके बाद कि राज्य अधिकारों को शक्तिशाली भी बनाता है और उसके दुरुपयोग को रोकने की कोशिश भी करता है, और इसके लिए वो विभिन्न प्रकार से कानून बनाता है। और जो चौथा है कि अधिकारों की रक्षा राज्यों का दायित्व होता है, उनकी जिम्मेदारी होती है, क्योंकि जो बनाता है वही उसकी रक्षा भी करता है। अब बात करते हैं दोस्तों अधिकार को और शक्तिशाली कैसे बनाया जा सकता है। तो ये विभिन्न तरीके हैं, चरण हैं। जैसे संविधान लिखित हो, जैसे कि हमारे संविधान में मौलिक अधिकार हमें लिखित में दिए गए हैं, है ना। और स्वतंत्र न्यायपालिका हो कि अगर कभी सरकार खुद ही अधिकारों का हनन करे, अधिकारों का अतिक्रमण कर ले, तो स्वतंत्र न्यायपालिका होने का फ़ायदा ये होता है कि आपकी वहाँ पे सुनवाई होगी और सरकार को आदेश दिया जाएगा, सरकार बाध्य होगी उस आदेश को मानने के लिए। और उसके बाद संघात्मक सरकार हो, संघात्मक सरकार होने का फ़ायदा ये होता है कि सरकार के जो शक्तियाँ हैं उनका बंटवारा हो जाता है, ठीक है ना। संघात्मक सरकार दोस्तों वो कहलाती है जहाँ पर दो या तीन स्तर की सरकारें होती हैं। जैसे भारत में राज्य सरकार अलग है और केंद्र सरकार अलग है, और एक और सरकार होती है भारत में जो स्थानीय स्तर पर नगर पालिका और जिला पंचायत होती है, ठीक है। अगर आपने नगर पालिका और जिला पंचायत के बारे में विस्तार से नहीं पढ़ा है तो आप पिछली वीडियो देख लीजिए, नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ओके। और डिस्क्रिप्शन जरूर विजिट किया करें आप, क्योंकि वहाँ पे pdf नोट्स के सारे लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ पे जो है कि वीडियोज़ के लिंक दिए हुए हैं, आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है वहाँ पे। तो प्रेस स्वतंत्र होनी चाहिए, जनता जागरूक होनी चाहिए और राज्य का नागरिकों के आंतरिक मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, तभी अधिकार और शक्तिशाली हो सकते हैं, ओके।
तो आइए बात करते हैं दोस्तों कर्तव्यों की, ठीक है। तो कर्तव्य, अब आप सोचेंगे भाई अधिकारों की बात हो रही थी, कर्तव्य कहाँ से आ गए? तो जब हम बात करते हैं अधिकारों की, तो ऐसा नहीं कि हम बस सिक्के का एक ही पहलू देखेंगे, क्योंकि सरकार जब आपको अधिकार दे रही है तो सरकार कुछ आपके कर्तव्य भी निश्चित करेगी, ठीक है। तो सरकार ने जो संविधान में जो कर्तव्य बनाए गए हैं, ठीक है ना, वो क्या है, आइए देखते हैं। तो कर्तव्य मुख्य रूप से पहली बात दो प्रकार के होते हैं, एक हो गया नैतिक कर्तव्य और दूसरा हो गया कानूनी कर्तव्य। तो दोस्तों नैतिक कर्तव्य तो वो हैं जैसे हम अपने परिवेश में रहते हैं तो अपने परिवेश को स्वच्छ बनाए रखना, बच्चों की उचित शिक्षा, माता पिता बुजुर्गों की सेवा करना जो बच्चों के लिए है, है ना, बच्चों की उचित शिक्षा का प्रबंध करना वो पिता की जिम्मेदारी है, पिता की नैतिक जिम्मेदारी, नैतिक कर्तव्य है। और माता पिता बुजुर्गों की सेवा करना हम बच्चों का नैतिक कर्तव्य है। सामाजिक नियमों का पालन करना हम सभी लोगों का नैतिक कर्तव्य है। और परिवार की आवश्यकताओं को पूर्ण करना एक पिता एक माता का नैतिक कर्तव्य है। आइए बात करते हैं कानूनी कर्तव्य की। तो कानूनी कर्तव्य वो हैं जो संविधान में लिखित हैं कि कुछ कर्तव्य निभाने पड़ेंगे, ठीक है। तो संविधान का सम्मान करना, राष्ट्रीय ध्वज व राष्ट्रगान का सम्मान करना, ये सब कहलाते हैं नैतिक कर्तव्य, सॉरी कर्तव्य, कानूनी कर्तव्य, ठीक है। और कानून व व्यवस्था बनाए रखना, नियमित रूप से टैक्स देना, कर देना, ठीक है, आईटीआर फाइल करना, राष्ट्रीय संपत्ति की सुरक्षा करना, देश की एकता व अखंडता व सुरक्षा को बनाए रखना, देश की रक्षा करना और प्राकृतिक संसाधनों का समझदारीपूर्ण, विवेकपूर्ण तरीके से उपयोग करना और ओजोन परत की हिफाजत करना, ये सारे कहलाते हैं कानूनी कर्तव्य। हालाँकि संविधान में जो कानूनी कर्तव्य बाद में जोड़े गए, ये इससे पहले ना दोस्तों कानूनी कर्तव्य नहीं थे, ठीक है। इंदिरा गांधी का जब आपातकाल लगा उन्नीस सौ अठहत्तर में, छिहत्तर में, उसके बाद जो है कि इन सब चीज़ों में परिवर्तन करके कानूनी कर्तव्य जोड़े गए, ठीक है। पहले कर्तव्य नाम की कोई चीज़ नहीं थी। तो चलिए उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे जब वो चैप्टर आएगा तो। तो आपको बता दें कानूनी कर्तव्य क्या-क्या है, दस है मुख्य रूप से, दस कर्तव्य हैं हमारे यहाँ पे, ठीक है। ये ओजोन की परत की हिफाजत करना ये कोई कानूनी कर्तव्य नहीं है, ये हालाँकि लिखा गया है कि हमें जो है कि इसकी हिफाजत करनी चाहिए, ठीक है। आइए बात करते हैं कुछ मानवाधिकार की। तो दोस्तों मानवाधिकार क्या है आजकल जो है, देखिए आप, मैंने आपको बताया था कि समाज में परिवर्तन होते रहते हैं और परिवर्तन का ही सिलसिला चलता रहता है, इसीलिए नए-नए अधिकारों की मांग भी उठती रहती है। तो देश में नए खतरों और चुनौतियों को, चुनौतियों के उभरने के लिए नए मानवाधिकार की सूची, यानी कि देश में जो नई चुनौतियाँ आई हैं और जो खतरे आए हैं उसके लिए मानवाधिकार की मांग उठ रही है। अब क्या मानवाधिकार की मांग है भाई? कि देश में पॉल्यूशन यानी कि पर्यावरण में प्रदूषण बहुत बढ़ गया है, तो स्वच्छ वायु, सुरक्षित पेयजल और टिकाऊ विकास, ये मानवाधिकार है। यानी कि हर मानव को इसका अधिकार है कि वो स्वच्छ वायु सांस ले सके, श्वास ले। जैसे दिल्ली में आप देखते हैं बहुत प्रदूषण बढ़ जाता है, तो नागरिकों का अधिकार है कि सरकार ऐसी व्यवस्था करे जिससे वातावरण शुद्ध हो।
स्वच्छ हों। सूचना के अधिकार का दावा, यानी कि नागरिक अपने अप खुद सूचना प्राप्त कर सकते हैं कि सरकार में क्या चल रहा है और कितना पैसा कहाँ खर्च हो रहा है। महिला सुरक्षा का अधिकार, समाज के कमज़ोर लोगों के लिए शौचालय की व्यवस्था और बच्चों को खाद्य संरक्षण और शिक्षा का अधिकार तथा शालीन जीवन यापन के लिए आवश्यक स्थितियाँ बनाना, ये सब कुछ नए मानवाधिकार हैं। अब से पहले मानवाधिकार का मतलब ये होता था कि मानव को खाने पीने और जीने की स्वतंत्रता दी जाए। ओके, तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं मानव की कीमत की, मानव मानवाधिकार की कीमत की, ठीक है, सॉरी मानव कीमत कहा मैंने। तो मनुष्य की सतत जागरूकता, किसी भी व्यक्ति को मनमाने ढंग से गिरफ्तार नहीं कर सकते हम, ठीक है, उचित कारण बताना जरूरी है उसको। अपराधी से अपराध की स्वीकृति प्राप्त करने के लिए उसका उत्पीड़न नहीं किया जा सकता और नागरिकों के लिए आवश्यक है कि यह सतर्क रहें, अपनी आंखें खुली रखें और अपने अधिकार और स्वतंत्रता की रक्षा के लिए हमेशा जागरूक रहें। दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो गई है तो वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। मानवाधिकार की क्या कीमत है तो आपको ये मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। आप जो है नोट्स डाउनलोड कर लीजिएगा, नीचे में वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और अगर कोई गलती मुझसे हुई हो या फिर मुझसे जो है कि कुछ छूट गया हो तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, क्षमा चाहता हूँ। आप कमेंट करके मुझे अपने सुझाव दे सकते हैं कि किस प्रकार से हम इसे और बेहतर बनाएँ। तो इसी वादे के साथ कि आपको एक अगला कंटेंट इससे बेहतर मिलेगा, ठीक है, विदा लेता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।